और भाई क्या हाल चाल है सबका, welcome back to the channel. तो भाई आज देख रहे हो यहाँ टेबल पे भीड़ लगी हुई है क्योंकि आज ना मैं कंपेयर कर रहा हूँ टैंगलवुड के एंट्री लेवल सीरीज के चार गिटार्स। तो यहाँ पे मेरे पास है Blackbird series, Discovery series, Roadster series और यहाँ मैंने छुपा रखा है ये क्रॉस रोड सीरीज, क्योंकि भाई टेबल पे इतनी जगह नहीं थी। तो भाई ये चारों सीरीज जो है काफी फेमस रही है और भाई टाइम टू टाइम ना मेरे को क्वेरीज आती रहती है कि भाई ब्लैकबर्ड ले, क्रॉस रोड ले, डिस्कवरी ले या रोडस्टर ले। तो मैंने सोचा क्यों नहीं भाई एक ही वीडियो में चारों का कंपैरिजन करें। चारों सीरीज में आपको जो है भाई डिफरेंट शेप्स देखने को मिल जाती है, लेकिन यहाँ पे मैंने ड्रेडनॉट को जो है एज अ कॉमन शेप रख के जो है ना टोनल कंपैरिजन किया है। तो चलो अब इस सीरीज को थोड़ा सा ब्रेक डाउन करते हैं और आपके लिए जो है थोड़ा सा काम सिंपल करते हैं। तो यहाँ पे जो ब्लैकबर्ड सीरीज है और क्रॉस रोड सीरीज है ये basically all laminated mahogany guitars हैं। और यहाँ पे जो डिस्कवरी सीरीज है और रोडस्टर सीरीज है इसमें आपको जो टॉप है वो मिल जाता है लैमिनेटेड स्प्रूस का, और जो बैक एंड साइड्स है वो थोड़ी सी वेरी करती है। जैसे कि जो रोडस्टर सीरीज है उसमें आपको देखने को मिल जाती है laminated mahogany back end sides, और यहाँ डिस्कवरी में तो भाई आपको कई ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे मेरे पास जो है वो है एबनी बैक एंड साइड्स। और यहाँ पे यार लुक और फिनिश की बात करें तो यहाँ पे जो फिनिश है आपको थ्रू आउट जो है मैट सैटिन फिनिश देखने को मिल जाती है चारों सीरीज में। जो ब्लैकबर्ड सीरीज है उसकी फिनिश का नाम है स्मोक स्टैक ब्लैक सैटिन, और यहाँ पे भाई जो क्रॉस रोड सीरीज है उसकी फिनिश का नाम है विस्की बैरल बर्स्ट, जो कि भाई बड़ा ही कूल नाम है। तो यहाँ पे पर्टिकुलरली इन दो सीरीज में जो है भाई काफी एक अट्रैक्टिव लुक निकल के आती है। ये जो दो सीरीज है रोडस्टर और डिस्कवरी एग्जॉटिक, इनको अगर आप सामने से देखोगे तो भाई ये आपको जो है काफी ट्रेडिशनल लुक देते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे अगर मैं बाइंडिंग की बात करूं तो यहाँ पे जो क्रॉस रोड्स है और रोडस्टर है उसमें आपको जो है बाइंडिंग देखने को नहीं मिलती बॉडी पे, और यहाँ ब्लैकबर्ड में आपको एक आइवरी बाइंडिंग देखने को मिलती है टॉप पे, लेकिन यहाँ बैक में इसमें कोई बाइंडिंग नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे नेक में आपको जो है ब्लैक बाइंडिंग देखने को मिलती है ब्लैकबर्ड, क्रॉस रोड्स और रोडस्टर में। लेकिन यहाँ पे जो डिस्कवरी एग्जॉटिक सीरीज है ये इन चारों में जो है सबसे प्रीमियम मॉडल है। तो यहाँ पे आपको टॉप पे, बैक पे, नेक पे जो है थ्रू आउट मेपल बाइंडिंग देखने को मिलती है, जो कि काफी बढ़िया और प्रीमियम लगती है। चारों गिटार्स में ही आपको जो है महोगनी नेक देखने को मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पे बात करें नेक प्रोफाइल की तो चारों गिटार में आपको जो है एक standard C shape neck profile देखने को मिल जाती है, और यहाँ पे ना नेक प्रोफाइल काफी कंसिस्टेंट है चारों सीरीज में। चारों गिटार्स में आपको जो है एबन कोर का फ्रेटबोर्ड और ब्रिज देखने को मिल जाता है। यहाँ हार्डवेयर की भी बात करें तो चारों गिटार्स में आपको जो है प्रीमियम क्वालिटी की डाइकास्ट ट्यूनिंग कीज देखने को मिल जाती है। तो यहाँ वही ब्लैकबर्ड, क्रॉस रोड्स और रोडस्टर में तो आपको क्रोम डाइकास्ट ट्यूनिंग कीज देखने को मिलती है, लेकिन यह डिस्कवरी एग्जॉटिक सीरीज में ट्यूनिंग कीज थोड़ी सी अलग है। यहाँ पे आपको जो है ब्लैक मैट फिनिश की ट्यूनिंग कीज देखने को मिल जाती है, जो कि भी काफी बढ़िया लगती है। अब भाई प्राइस की बात करें तो यहाँ पे जो ब्लैकबर्ड सीरीज है वो है around twelve thousand five hundred की, जो क्रॉस रोड सीरीज है वो है around ten thousand five hundred की, जो डिस्कवरी एक्सॉटिक है वो है अराउंड सिक्सटीन थाउजेंड और जो रोडस्टर सीरीज है वो है around thirteen thousand five hundred की। तो यहाँ पे जो मैंने आपको प्राइसेस बताए हैं वो बताए हैं आपको प्लेन वेरिएंट के, इलेक्ट्रोकूस्टिक वेरिएंट के जो प्राइसेस है वो थोड़े से वेरी कर सकते हैं। तो चलो भाई अब जो है इन चारों गिटार्स का जो है साउंड कंपैरिजन करते हैं।
तो भाई साउंड वाइज मेरे को चारों गिटार्स काफी बढ़िया लगे, लेकिन यहाँ पे जो है चारों गिटार्स में कुछ ना कुछ टोनल डिफरेंसेस डेफिनेटली थे। तो चलो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं क्रॉस रोड सीरीज के साथ। तो ऑल्दो ये एक ऑल महोगनी गिटार है और यूजुअली क्या होता है ऑल महोगनी गिटार्स ना काफी वार्म और वेल राउंडेड टोन वाले होते हैं, लेकिन यहाँ पे जो क्रॉस रोड सीरीज का ड्रेडनॉट है ये मेरे को काफी इंप्रेसिव लगा, क्योंकि यहाँ आपको ऑल्दो जो है एक वार्म टोन तो मिल रही है, लेकिन यहाँ पे आपको जो है काफी अच्छा बेस रिस्पॉन्स और ओवरऑल एक काफी अच्छा वॉल्यूम प्रोजेक्शन सुनने को मिलता है। तो it's a really nice blend कि यहाँ पे आपको जो है वार्मनेस भी मिल रही है, लेकिन ओवरऑल जो है ना काफी अच्छा पंच और वॉल्यूम रिस्पॉन्स भी मिल रहा है इस गिटार में। अब बात करें ब्लैकबर्ड सीरीज की, तो यहाँ पे क्योंकि ये एक स्लोप शोल्डर मॉडल है तो यहाँ पे बेसिकली जो अपर बाउट है ब्लैकबर्ड सीरीज का वो थोड़ा सा नैरो है compare to all these three guitars. तो यहाँ पे आपको एक वार्म टोन तो सुनने को मिलती है because of that all mahogany body, लेकिन यहाँ पे जो है आपको एक काफी वेल बैलेंस टोन सुनने को मिलती है। तो भाई क्रॉस रोड्स और ब्लैकबर्ड में ये एक डिफरेंस आ जाता है कि यहाँ पे क्रॉस रोड्स में तो आपको जो है एक काफी अच्छा पंची बेस और वॉल्यूम प्रोजेक्शन सुनने को मिल रहा है वार्म टोन के साथ, लेकिन यहाँ पे जो ब्लैकबर्ड सीरीज का स्लोप शोल्डर ड्रेडनॉट है इसमें आपको जो है काफी वार्म और बैलेंस टोन सुनने को मिलती है। अब यहाँ पे बात करें भाई रोडस्टर सीरीज की, तो रोडस्टर सीरीज जैसे कि एक typical spruce with mahogany back and sides वाला गिटार है, तो ओवरऑल यहाँ पे आपको अच्छा बेस रिस्पॉन्स और वॉल्यूम प्रोजेक्शन तो सुनने को मिल रहा था, लेकिन यहाँ रोडस्टर सीरीज में जो टोन है वो ओवरऑल ब्राइट है। तो ये आपकी एक पर्सनल चॉइस हो जाती है कि भाई आपको वार्म टोन पसंद है या जो है ब्राइट टोन पसंद है। लेकिन यहाँ पे ये जो डिस्कवरी सीरीज है ये क्योंकि इन चारों में से थोड़ा सा प्रीमियम है, तो इसमें मेरे को जो है ओवरऑल वॉल्यूम प्रोजेक्शन और बेस रिस्पॉन्स थोड़ा बेटर लगा when compare to all these guitars. और अगर मैं इन चारों गिटार्स में कंपेयर करूंगा तो मुझे यहाँ डिस्कवरी एक्सॉटिक सीरीज की जो टोन है वो सबसे बढ़िया लगी। तो भाई इसकी टोन डेफिनेटली बढ़िया इसलिए है क्योंकि ये जो है इन चारों में सबसे टॉप एंड मॉडल है। तो यार यहाँ पे आपको लुक्स भी बढ़िया मिलती हैं, इसके अलावा टोन भी बढ़िया मिलती है, लेकिन जो प्राइस है वो भी फिर जो है सबसे ज्यादा इन चारों में अगर आप कंपेयर करेंगे तो इन चारों में से जो सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी गिटार लगा मुझे वो है टैंगलवुड की क्रॉस रोड सीरीज। अब ये जो है ये सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी इसलिए है क्योंकि यहाँ पे आपको जो है बड़ी अमेजिंग लुक्स मिल रही है, काफी बढ़िया टोन सुनने को मिल रही है, और इसके अलावा इसका जो प्राइस है इन चारों गिटार्स में से जो है सबसे बढ़िया है। मतलब ये around ten thousand five hundred का आपको प्लेन वेरिएंट देखने को मिल जाता है, इलेक्ट्रोअकूस्टिक वेरिएंट भी अराउंड तेरह से चौदह हजार रुपए के प्राइस रेंज में है। तो भाई टोन भी मिल गई, लुक्स भी मिल गई, प्राइस भी आपको जो है काफी बढ़िया मिल गया। तो इसलिए यार ओवरऑल जो है ना ये सीरीज मेरे को बेस्ट लगी। बाकी आप लोग मुझे बताइए कि इन चारों गिटार्स में से आपको कौन सा पसंद आया। अगर आज की वीडियो आपको यूजफुल लगी हो तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, और आपने अगर चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो जरूर कर दीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेसबुक और Instagram पे, जिसके लिंक्स मिल जाएंगे आपको डिस्क्रिप्शन में। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। बाय।